नमस्कार दोस्तो स्वागत हमाई चैनल सुपर अपडेट्स में दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे मुझसे शादी करोगी और मैं हुना फिल्म के बजट और वॉक्स आफिस कलेक्शन के बारे में तो दोस्त इस वीडियो को शुरूर से लेकर अंतक जरूर देखना। सबसे पहले जानते हैं मुझसे शादी करोगी फिल्म के बजट और वॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में। मुझसे शादी करोगी सन 2004 में आई एक रोमेंटिक कॉमेडी फिल्म थी। इस में सलमान खान, अक्षे कुमार, प्रियंका चुपड़ा, अमरिशपुरी, कादर खान, राजपल यादो, सतीश शा, सुप्रिया करनिक, अमरिता अरुरा और विंदु दारा सिंग नजर आये थे। इस फिल्म को दीविड दवन ने डिरेक्ट किया था, इसे प्रोडूस किया था साजीट नडियाडवाले ने। इस फिल्म की काई लिखी थी अनीजबाजमी और रूमी जाफरी ने। इस फिल्म को 30 जूलाई सन 2004 में रिलिस किया गया था। अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 19 करोड था और इस फिल्म ने इंडिया में 30 करोड का कलेक्शन किया था। चौथी आहिश ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म के लिए म्यूजिक साजीद वाजीद और अनुमलिक ने दिये थे। इस फिल्म ने कुल 6 गाने थे और सभी गाने सुपर हीट रहे थे। इस फिल्म का एक गाना जीने के हैं 4 दिन ये गाने उससे में बहुत ज़्यादा हिट हुआ था और इस गाने का टॉविल डांस उससे भी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और आज भी है इस गाने को सोनो निगम और सुनीदी चौहन ने गया था वहीं बात करें अवार्ड्स की तो इस फिल्म के लिए अक्षे कुमार को बेश्ट परफॉर्मेंस इना कॉमिक रोल का आईफा अवार्ड मिला था और बेश्ट सपोर्टिंग एक्टर का ग्लोबल इंडियन फिल्म अवार्ड्स मिला था तो चले फिल्म से जोड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं इस फिल्म में सर्मान खान के बाल नकली थे उन्होंने वीक पहना हुआ था मुझसे साधी करोगी सर्मान खान की अक्षे कुमार और प्यंकर चोपड़ा की साथ में पहली फिल्म थी इस फिल्म के गोवा के कुछ सिंस मुंबाई में ही शूट किया गए थे अब जानते मैं हुना फिल्म के बजट और बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में मैं हुना सन 2004 में आई एक एक्षिन फैमिली ड्रामा फिल्म थी इस फिल्म ने शारुक खान, जायत खान, अमरिता राव, सुस्मिता सेन, सुनिल शेट, ठीकीर, कबीर वेदीन, असुरुद दिन शाह और मुरली शर्मा नजर आये थे इस फिल्म को फरा खान ने डारेक्ट किया था और इसकी कहानी उन्हों नहीं लिखी थी और इस फिल्म को फ्रोडूस किया था गौरी खान ने, इस फिल्म को 30 एपरियल सन 2004 में रिलीज किया गया था अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 35 करोड था और इस फिल्म ने इंडिया में 37 करोड का कलेक्शन किया था आपको बता दो कि इस फिल्म ने पहले दिन में 2 करोड़ 72 लाग का कलेक्शन किया था तो अपने पहले अपते में 14 करोड़ 57 लाग का कलेक्शन किया था वहीं अगर वर्ड वर्ड कलेक्शन की बात करे तो इस फिल्म ने 14 करोड़ का वर्ड वर्ड कलेक्शन किया था और यह film हिट साबित हुई थी अगर बात कर इस film के IMDB रेटिंग की तो इस film को 7 डेटिंग मिलें और यह film उस साल की दूसरी haishrobi क्रोसिंग फिल्म रही थी वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस film के है म्यूजिक अन्नौ मलिक ने दिये थे इस फिल्म में कुल साथ गाने थे और सभी गाने अच्छे हीट रहे थे इस उनके साउंट्रेक उस साल की पांची सब से ज़्यादा विक्नी वारी साउंट्रेक रही थी वहीं बात करें अवार्ड्स की तो इस उनके लिए अन्नो मलिक को बेश म्यूजिक डायक्टर का फिल्म फेर अवार्ड मिला था तो फराख खान को बेश डेव्यू डायक्टर का आइफ अवार्ड मिला था तो चलिए फिल्म से जुड़े कुछ facts के बारे में जानते हैं नमबर एक सुनेश एटी से पहले उनका रूल कमाल असन अनाना पाटिकर को आफर हुआ था पर उन्होंने इसे करने से मना कर दिया था नमबर दोर चांदनी के रूल के लिए पहल एशोरिया राइब को साइन किया जाने वाला था पर उन्होंने सारुक के साथ काम करने से मना कर दिया था फिर ये रूल सुसमिता से ने निवाया था नमबर तीन अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो एक सीन माई शारुक खान जब डांस प्रैक्टिस करते रहते हैं तब तब भू भी नजर आती है तो दोस्तों दोनमर से आपको कौन से फिन ज़्यादा पसंद आये थी हमें कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो पसंद आये तो लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और ऐसे बॉक्स ओफिस के कलेक्शन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करने ना भूले ता कि हमारे वीडियो के और नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके